डेडली नहीं, सूपर डेडली कहिए जनाब बाला कोट में त्राहिमाम मचाने वाला अस्त्र हुआ और घातक इसराइल से आने वाले हैं ये घातक हत्यार बाला कोट में जिस स्पाइस तूथाउजन ने बूम बूम किया था अब उसका एक और घातक वरजन सामने आया है एरो इंडिया शो के दौरान इसराइल ने इसे प्रदर्शित किया है इसका नाम है स्पाइस टू फिफ्टी बाला कोट एर स्ट्राइक के दौरान भारतेवाज सेना ने इसराइल में बनी इसी स्पाइक टू थाउजन मिसाइल की मदद से आतंकी ठिकानों को नेस्ते नामूत किया था वहाँ पर जो आतंग के ठिकाने थे, स्पाइस टू थाॉजन मिसाइल ने अंदर घुसकर ठिकाने के अंदर जो आतंग की मौजूद थे, उनको निशाना बनाया थे, तीन सुसे क्यासपस आतंग की मारे गए थे, और अब भारते वाइसने के बेडे में आने वाले दिनों में एक और स्पाइस टू फिप्टी, एक नया वर्जन ये, उससे ज़्यादा मारक शम्ता के मिसाइल शामिल होने जा रही है, एरन डे शो के दौरान आज ही अज़राइल ने इसको यहाँ पर लॉंच किया, हम आपको इसकी एक तरूसी तस्वीरे दिखा रहे हैं, ये इस मिसा पकिस्तानी से बैहत सकेगी, काफी इसकी मारक शम्ता है और इस वक्त होस्तों से मिसाइल के छेतर में, पाकिस्तान और चीन सरफ पर जिस तरह की हालाद हैं, हाल के दिनों में भारते वाइसेना ने इमरिजनसी खरीद के तरहत, खास्तों से 25 मिसा बड़ी संख्या में प्यार भी भारत के बेड़े में शामिल होने वाला है अब हम आपको दिखाते हैं इसराइल में बनी ही एंटी टैंक मिसाइल जो की दुश्मन की किसी भी टैंक को आसानी से निश्ते नाबूद कर सकती हैं यह इसकी अलग-अलग रेंज हैं खासतोर से अगर 5-5 km तक मार करनी ह हो तो यह स्पाइक ER2 का इस्तेमाल किया जा सकता है और सबसे उपर अगर बात करें स्पाइक की यह 32 km तक वाईसेना के किसी भी लड़ा को विमान से जमीन पर किसी भी टैंक को निश्ते नाबूद कर सकती है हाल के दिनों में खासतोर से जब सरहत पर चीन और पाकिस्तान के चीन के साथ तनाव है भारते सेना थल सेना और वाईसेना दोनों ही इसराइल से एंटी टैंक मिसाइल और इसके लावा जो स्पाइक 2000 मिसाइल और बम हैं काफी बड़ी संख्या में अमर्जंसी खरीद के तहट खरीदे गए हैं और यह हत्यार काफी कारगर हैं दुश्मन के खिलाब किसी भी दुश्मन के बंकर को किसी भी ठीकाने को बरबाद कर सकते हैं वहाई भारत इसराइल से कुछ और घातक मिसाइले भी आसल कर रहा है इन मिसाइलों की खासियत तो हम आपको बताएंगे ही लेकिन आप आसान भाशा में इसकी ताकत समझना चाते हैं तो पिर आप इसे तबाही का दूसरा नाम ही समझी है एक और घातक मिसाइल आपको दिखा रहे हैं रैमपेज जो हवा से जमीन में मार करने वाली एक घातक मिसाइल है सौ किलोमेटर की इसकी रेंज है और ये दुश्मन के किसी भी मजबूत ठिकाने को आसानी से निस्ते नामूत कर सकती है आने वाले दिनों में भारते वाई सेना अमरजंसी खरीद के तहट ऐसी रैमपेज मिसाइल खरीदने जा रही है इस वक्त एरिन इंडिया शो के दौरान इसराइल की कमपनिया अपनी घातक मिसाइल ने उनका परदशन यहां पर कर रही है बात चाहे स्पाइक मिसाइल की हो या फिर रैमपेज मिसाइल की बात करें क्योंकि मौजूदा दौर की जो लड़ाई है दुश्मन के खिलाब उसमें मिसाइलें काफी एहम भूमिका दिभा सकती है कैमर्मेन सत्य के साथ मंजितने की बेंगलूरू आस तक